अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, BIOFUEL POLICY। BIOFUEL POLICY की सारी की सारी चीज़ें पिछले साल भी इंपॉर्टेंट थी और 2023 के एग्जाम में भी BIOFUEL POLICY देखा गया था, और ये 2024 हो चाहे 2025 हो चाहे 2000 आगे आने वाले सालों के लिए BIOFUEL POLICY ऑलवेज इंपॉर्टेंट। पहले तो मैं बोलूँ BIOFUEL होता क्या है, फिर मैं बता दूँ। बायो का मतलब होता है बच्चा लिविंग ऑर्गेनिज्म, बायो का मतलब होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है ना। जनरली लिविंग ऑर्गेनिज्म में तीन चीज़ें आती हैं, चाहे आप प्लांट्स की बात करें, चाहे आप एनिमल की बात करें, और या तो फिर आप माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की बात करें। इन तीनों को हम कहते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म, और ये ऐसा फ्यूल होता है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिराइव्ड होता है। A fuel those are derived from living beings या लिविंग ऑर्गेनिज्म। ये एक सिंपल तरीका है जिसके थ्रू मैं क्लास में भी डिफाइन करता हूं कि जैव ईंधन क्या होते हैं। ज्यादातर दैट इज वेरी कॉमन, तो आपको यहां पर ज्यादातर बायोमास ही मिलेंगे, और आपको लेक्चर की शुरुआत में मैंने सिंथेटिक एविएशन फ्यूल में भी इसकी चर्चा की थी। सरकार BIOFUEL POLICY को लेकर हमेशा सजग रही है और हमेशा BIOFUEL POLICY को लेकर इसको प्रमोट करती आई है और कहती है कि दुनिया में या भारत में, फिलहाल हमारी पॉलिसी है, भारत में जितने भी पौधे हैं जिनसे हम फ्यूल बना सकते हैं एज अल्टरनेटिव, या तो हम एथेनॉल बना लें और या तो फिर हम बायोडीजल बना लें, या तो हम एथेनॉल बना लें और या तो फिर हम बायोडीजल बना लें, और ये दोनों के दोनों जो हैं they are the example of BIOFUEL। वो अलग बात है कि एथेनॉल को हम पेट्रोल में मिलाकर यूज करते हैं और बायोडीजल को बच्चा हम डीजल में मिलाकर यूज करते हैं, ठीक है। और ये एथेनॉल और बायोडीजल आपको कहां से मिलेगा, तो यहां पर आपको, यहां पर आपको प्लांट्स और माइक्रोनिज्म जैसे चीजों का उपयोग किया जाएगा। 2023 के मेंस के पेपर में UPSC ने एक बड़ा खूबसूरत सा प्रश्न पूछा। उन्होंने कहा भाई ये बताओ, ये बताओ माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज हम BIOFUEL में कहां करते हैं। जिन लोगों ने स्टैटिक पढ़ा था उनको समझ में आता है कि जब हम लोगों ने फर्स्ट जनरेशन BIOFUEL की बात की थी तो हमने कहा था भाई जो फर्मेंटेशन के प्रोसेस होता है उसमें हम जो कार्बोहाइड्रेट होता है उससे एथेनॉल बनाते हैं। तो फर्मेंटेशन के प्रोसेस में किसका यूज किया गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सेकेंड जनरेशन जब हम लोगों ने बात किया तो हमने कहा भाई देखो जो लिग्नोसेलुलोज कंपाउंड होते हैं, जो लिग्नोसेलुलोज कंपाउंड होते हैं जैसे पत्तियों वत्तियों के अंदर जो मिले होते हैं, उनमें क्या होगा, कुछ ऐसे फंगी हैं, जैसे मैंने क्लास में एक फंगी आपको पढ़ाया भी था ग्लायोक्लैडियम करके, और ये आपको किताब में भी मिल जाएगा, पुस्तिका में भी, ग्लायोक्लैडियम रोजियम, ये लिग्नोसेलुलोज को बायोडीजल में कन्वर्ट कर देता है। ये मैंने आपको दूसरा दिखाया। फिर मैंने कहा भैया थर्ड जनरेशन में तो ठीक है कुछ ऐसे एल्गी हैं जिनकी मदद से, और कुछ एल्गी ऐसे हैं जो छोटे साइज के हैं जिनकी मदद से भी बायोडीजल बना सकते हैं। तो ग्लायोक्लेडियम एक फंगी जो हो गई वो भी माइक्रोनिज्म हो गया। जो एल्गी कुछ हो गए छोटे आकार के जिनसे बायोडीजल बना सकते हैं वो भी माइक्रोनिज्म हो गया।
और चौथी जनरेशन में जिसमें हम लोगों ने माइक्रोबियल फ्यूल सेल की बात की थी, अब जितने बच्चों को स्टैटिक समझ में आता है उन्हीं के बस का ये क्वेश्चन था 2023 के मेंस का। नहीं तो भैया आपके बस का UPSC नहीं है। अगर आप इसको करंट अफेयर्स की तरह पढ़े होते, आपने कभी जनरेशन पढ़ा ही नहीं था। और ये जनरेशन पर छोड़ो, ये एल्गा बेस्ड बायोडीजल प्रोडक्शन आप जाके देख लेना, 2017 के PRELIMS में भी क्वेश्चन पूछा है आपका, आप में से काफी लोगों को हवा ही नहीं लगा जो लोग इस सब्जेक्ट को करंट अफेयर्स मान के पढ़ रहे हैं। करंट अफेयर्स लास्ट में पढ़िए, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये सब्जेक्ट साल भर स्टैटिक की तरह पढ़िए, जैसे आप हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी पढ़ते हैं, ये सारी चीजें ये देखिए मेंस में आ रहा है, ये देखिए पीटी में आ रहा है और आप लोग की हवा नहीं लग रहा। और अंत में जाके यही कहते हैं कि भैया कुछ करंट अफेयर्स से रहा होगा और करंट से भी आपको कुछ नहीं मिलता है। अब BIOFUEL POLICY को और आगे लेके चलते हैं। मेरी ये कोशिश होती है कि कभी कहीं दूर, इसीलिए मैं आपसे कहता हूं प्लीज इन वीडियोस को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। मेरे लिए बस इतना ही एहसान कर दीजिए, नहीं चाहिए कुछ और, है ना, इतना ही कर दीजिए, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है ना। दो डिकेड से तो मैं काम कर नहीं पाया, है ना, कि साइंस एंड टेक भी स्टैटिक है, ये भी एक विषय है और इन्वायरमेंट भी, इसको विषय की तरह पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। 2014 से देखो भारत सरकार कोशिश कर रही है कि काफी हद तक BIOFUEL को हम लोग फ्यूल में मिलाकर प्रयोग करने की शुरुआत करें, बड़े लेवल पे करें, अच्छे तरीके से करें। मैंने अभी आपको बोला एथेनॉल को पेट्रोल के साथ मिलाते हैं और बायोडीजल को डीजल के साथ मिलाते हैं, ठीक है। अब देखिए पहली बार जो एक इनिशिएटिव्स है फिलहाल उस पर हम बहुत ज़्यादा पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, 1951 की तरफ, जहां पर एक डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन इंडस्ट्रियल एक एक्ट जो लाया गया था और enabling the lignocellulose route for the ethanol requirements. देखो लिग्नोसेलुलोज क्या होता है, एक केमिकल कंपोजिशन होता है जो पौधे में पाया जाता है। अगर आपको प्लांट के सेल वॉल के कंपोजिशन पता होंगे तो आपको पता चल सकते हैं, उसमें सेलुलोज पाया जाता है, उसमें हेमी सेलुलोज पाया जाता है, उसमें हेमी सेलुलोज पाया जाता है, उसमें लिग्निन पाया जाता है और उसमें पेक्टिन पाया जाता है। ये ये केमिकल कंपोजिशन होते हैं जो सेल वॉल में होते हैं। और अगर यही लिग्निन और यही सेलुलोज को मिला दिया जाए, इसी को हम क्या कहते हैं बच्चा, इसी को हम कहते हैं लिग्नोसेलुलोज। इसका मतलब पौधा, जो कि पौधे के सेल वॉल में पाया जाता है, यानी पौधे में लिग्नोसेलुलोज होता है, उसकी मदद से हम बायोडीजल या एथेनॉल वगैरह बना सकते हैं। ये चीज हो गई। भारत में जो BIOFUEL POLICY लाई गई वो राष्ट्रीय पॉलिसी जो है वो 2018 में लाई गई। और यहां पर पता है आपको जो कोशिश करनी है वो यही करनी है कि हमें एथेनॉल की जो ब्लेंडिंग है वो बढ़ाना है। कहां? 2030 तक। थोड़ा हम आपको इस कंसेप्ट की तरफ लिए चलते हैं, इसको जरा आपको समझना होगा, क्योंकि ये टॉपिक जो है आपके पेपर के लिए हमेशा इंपॉर्टेंट है और हमेशा हमेशा इंपॉर्टेंट है। देखो दोस्त, जो BIOFUEL POLICY है हमारे देश की, उसमें है क्या? BIOFUEL POLICY 2018 को समझने के लिए पहले तो आपको यह समझना पड़ेगा कि हमारा देश यानी भारत लगभग लगभग 70% से ज्यादा, गॉट इट, 70% से ज्यादा जो फॉसिल फ्यूल होता है उसको इंपोर्ट करता है फॉरेन कंट्रीज से।
जब इसराइल और ईरान वार आप सुन रहे थे तो यहाँ पर फिर बात सुन रही थी कि अब भैया हो सकता है कि पेट्रोलियम क्राइसिस भारत में हो जाए। जब एक गल्फ वार हो रहा था सद्दाम हुसैन जी के टाइम में, है ना, गल्फ वार और अमेरिका और खाड़ी युद्ध जिसको आप कहते हैं, उस जमाने में भी इस तरह की दिक्कतें हो रही थी। तो कहने का मतलब यही है, अगर भारत 70 परसेंट से ज़्यादा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के लिए दूसरे कंट्री पे निर्भर है, आत्मनिर्भर हम नहीं हैं, सेल्फ डिपेंडेंट नहीं है, तो कहीं ना कहीं भारत को सफ़र करना पड़ता। और इस पेट्रोलियम प्रोडक्ट को खरीदने के लिए हमारा जो पैसा है, जिसको आप फॉरेक्स रिजर्व वगैरह कहते हैं, भाई अच्छा खासा खर्च हो जाता है। अगर यही पैसा हम अगर देश का बचा लें तो हमारे देश के डेवलपमेंट में हमारे गरीबों की, लोगों की जरूरतों की मदद के लिए खर्च होगा। तो सरकार यहां पर एक कोशिश करती है BioFuel पॉलिसी। BIOFUEL पॉलिसी के पीछे बहुत सारे रीजन है, उसमें से एक रीजन यह है क्योंकि इस पॉलिसी में मुझे थोड़ा इस इस पहलू को भी जोड़ना है। फिर मैं कह रहा हूं BIOFUEL पॉलिसी में बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन उसमें इस पहलू को भी जोड़ना है, वो भी मैं आपको बताता हूं क्या है इसमें। सुनो बच्चों, असल में क्या होता है, BIOFUEL पॉलिसी 2018 में क्या बोला गया, यह बोला गया कि हम क्या करेंगे, E ten mixing, E ten mixing का मतलब होता है 10 परसेंट मिक्सिंग ऑफ एथेनॉल को पेट्रोल में मिलाकर यूज करना शुरू करेंगे, ठीक है। कब तक? आने वाले 2022 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यानी 2022 से भारत में क्या होने वाला है, 2022 से भारत में E10 की मिक्सिंग शुरू हो जाएगी पेट्रोल में, और E20 की मिक्सिंग शुरू हो जाएगी, यानी 20 परसेंट मिक्सिंग एथेनॉल की पेट्रोल के साथ होगी बाय 2025। पहले ये चीज 2030 तक का करने का टारगेट था, इसको बाद में थोड़ा और पहले कर दिया गया, 2025 कर दिया गया, ठीक है। ये तो रहा एथेनॉल। अच्छा याद रखना, आपके गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे जाएगा तो वो ई टेन ई ट्वेंटी लिखते हैं, और ई टेन ई ट्वेंटी का मतलब दस प्रतिशत इथेनॉल और ट्वेंटी परसेंट एथेनॉल होता है। कंफ्यूज मत करना, मैंने वही वैल्यू लिख दिया जिस हिसाब से इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट्स पे इंफॉर्मेशन लिखे गए। और दूसरा, एथेनॉल को पेट्रोल में मिलाते मैंने अभी आपको हिंट किया था। और वहीं दूसरी तरह जब हम बायोडीजल की बात करते हैं तो बायोडीजल को बच्चा हम लोग डीजल में मिलाते हैं, ठीक है। और बायोडीजल लोग कितना मिलाने की बात कर रहे हैं, इसको पांच परसेंट बायोडीजल को डीजल में मिलाने की बात कर रहे हैं दो हज़ार तीस तक। तो ये जो टारगेट्स हैं वो एक बार आप देख लेना। अब बात ये होती है इस टारगेट से करने वाले क्या हैं, इस टारगेट से जो रिपोर्ट आई है वो यही आई है कि जो इंपोर्ट है वो हम up to twenty percent, up to twenty percent reduction, up to twenty percent reduction in import of fossil fuels करने वाले हैं, in import of fossil fuels. यानी अच्छा न्यूज है कि जो हम जो हम जो हम जीवाश्म ईंधन विदेशों से ले आ रहे हैं उसमें से सत्तर प्रतिशत से ज्यादा जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं उसमें से लगभग लगभग बीस प्रतिशत जो पूरा इंपोर्ट हो रहा है उसका बीस प्रतिशत जो होगा हम रिडक्शन कर लेंगे आने वाले दो हज़ार तीस तक, फ्यूल बाई टू थाउजेंड थर्टी तक, टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव से लेके टू थाउजेंड थर्टी तक इस टारगेट को अचीव कर लेंगे। और ये कहीं ना कहीं ये चीजें उनको सपोर्ट करेंगे।
आपके पेपर में क्वेश्चन भी पूछा जाता है इस पे, और एक बार क्वेश्चन, अच्छा इसी, अब इस तरह की चीजों को यूज करने के लिए गाड़ियाँ भी इस तरीके की होनी चाहिए कि 10% एथेनॉल मिक्सिंग और 20% एथेनॉल मिक्सिंग में वो वर्क कर सकें, वो वर्क कर सकें। अब ये 10% और 20% मिक्सिंग में होगा क्या, आपको सीधे-सीधे समझ में आता है कि यहां पर हम कहीं ना कहीं अपने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को बचा भी लेंगे, ठीक है ना। और दूसरी तरफ सरकार कहीं ना कहीं इन्वायरमेंटल फ्रेंडली काम कर रही है, क्योंकि पौधों द्वारा जो निर्मित ईंधन होता है, BIOFUEL होता है, वो एक तरह से सस्टेनेबल होते हैं, इन्वायरमेंट और हेल्थ को प्रॉब्लम भी नहीं करते हैं। ये चीजें हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ई टेन में। अब इस, इस तरह के फ्यूल को यूज करने के लिए आपको गाड़ियां भी ऐसी होनी चाहिए जो उसमें फ्लैक्स ऑप्शन वाले, फ्लैक्स ऑप्शन वाले ईंधनों को हम प्रयोग में ला सक सकें। इसी को एफ एफ वी के नाम से भी जानते हैं, FLEX-FUEL VEHICLE। तो याद रखिएगा आपके पेपर में यह भी आगे आने वाले समय के लिए एक अच्छा क्वेश्चन है, FLEX-FUEL VEHICLES क्या होते हैं। FLEX-FUEL VEHICLE वही होते हैं जहां पर हम इन मिक्सिंग्स ऑफ फ्यूल को यूज कर सकते हैं इन इंजनों में। ऐसा ना हो जाए कि आपके पास इंजन ही ना हो और एथेनॉल और या इस तरह की मिक्सिंग करके क्या करेंगे, क्योंकि उस हिसाब से एफिशिएंसी वाले इंजन भी चाहिए होंगे। इस पर भी चर्चा होती है। तो kindly remember FLEX-FUEL VEHICLE still it is a very very important question for your coming year examinations. Okay, अब हाँ मैं एक बात कह रहा था, आपके पेपर में 2020 में क्वेश्चन पूछा गया इनमें से किन पौधों को हम BIOFUEL के फॉर्म में यूज करेंगे। तो अब जैसे मान लीजिए अगर इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे मैं स्टार्टिंग में इन चीजों को पढ़ाता हूं, किन पौधों को as a raw material we can use them, किन पौधों को इनमें से as a raw material we can use them as a BIOFUEL production, as a BIOFUEL production. जैसे ये क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ है 2020 में, फिर मैं आपको बता दूं ये कोई करंट अफेयर्स नहीं है, ये आईक्यू का क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा। BIOFUEL POLICY में तो बोल दिया गया भैया हर तरह के पौधों को आप प्रयोग में लाइए, पर मैं आपको बताता हूं एक चीज ध्यान रखिएगा, इकोनॉमिकल वैल्यू ध्यान रखिएगा, इकोनॉमिकल वैल्यूज ध्यान रखिएगा। ओके, उसी आधार पर। अच्छा अब देखो एक बात मैं बताता हूं, शुगर केन की अगर बात हो तो शुगर केन को तो हम दोनों काम के लिए यूज कर सकते हैं। इसको आप एज अ एडिबल शुगर के लिए यूज कर सकते हैं और बच्चा इस शुगर केन से आप एथेनॉल भी बना सकते हैं, क्योंकि दोनों का प्राइस करीब हद करीब करीब एक ही होता है, ठीक है। तो ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया, अब कितना अच्छा हो गया। उसी तरह मेज का भी यूज आप कर सकते हैं, मेज को आप खाने के लिए भी यूज कर सकते हैं और साथ साथ एथेनॉल बनाने के लिए भी यूज कर सकते हैं। अब यहां पे देखो शुगर केन और मेज के प्राइस में इस तरह का होता है कि दोनों बियरेबल है, दोनों मैनेज किया जा सकता है। और अगर मान लो शुगर केन या मेज का हैवी प्रोडक्शन हो गया तो किसान को नुकसान नहीं होने वाला, क्योंकि वो कहेगा भैया ठीक है तुमको अगर शुगर नहीं चाहिए तो हम इसको एथेनॉल वाले कंपनी को बेच देते हैं, पैसा पा जाएंगे। तो यहां पर एक फायदा हो गया। लेकिन अभी हम तुमसे बोले ग्राउंड नट, जरा सोचो ग्राउंड नट की बात करें, क्योंकि आपके पेपर में ग्राउंड नट सीड लिखा हुआ था। आप हमको बताओ ग्राउंड नट सीड को आप लोग किसी, किसी ईंधन के फॉर्म में किसी गाड़ी में मिलाना पसंद करोगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ग्राउंड नट सीड से जो तेल बनता है वो खुद ही इतना महंगा होता है, ढाई सौ तीन सौ रुपए लीटर होता है, उसको आप खाइएगा कि गाड़ी में डालेगा। हाँ, अगर किसी जमाने में पेट्रोल का प्राइस ढाई सौ या तीन सौ रुपए अगर हो जाता है लीटर प्रति लीटर, उस जमाने में ठीक है कि ग्राउंड नट की सीड का ऑयल हम खाने की जगह उसको गाड़ियों के अंदर डालेंगे, लेकिन ऐसा समय नहीं आएगा, उसकी जगह अल्टरनेटिव ईवीज और बहुत सारे और ऑप्शंस ला जा रहे हैं, तो यानी ग्राउंड नट सीड कभी सही हो ही नहीं सकता। और मान लो यही ग्राउंड नट सीड की जगह ग्राउंड नट पील लिख देता, उसका छिलका लिख देता, तो आपको बोलोगे सर ये तो सही हो जाएगा, तो वही बात तो मैं कह रहा हूं, ऐसे गेस कीजिएगा। ये कोई करंट अफेयर्स नहीं है। प्रॉब्लम क्या है, आप छह फैक्ट रटके जा रहे हैं, उस सतवां पूछ रहा है, आप सात रटके जा रहे हैं, आठवां पूछ रहा है, और एक कंसेप्ट बना लिया इकोनॉमिकल वैल्यू, भैया वो हजार भी पूछे आप गेस कर लेंगे। यही तो UPSC है जो अभी भी आप नहीं समझ पा रहे हैं। So this is the information, kindly remember it. ये वो क्वेश्चन था जो पेपर में आया था, मुझे लगा कि आपके साथ एक बार डिस्कशन जरूर करना चाहिए। अब देखिए यहीं पर हमने बात किया फ्लैक्स फ्यूल व्हीकल की, और फ्लैक्स फ्यूल व्हीकल का पूरा का पूरा कंसेप्ट जो है वो यही है जो हम BIOFUEL के कंसेप्ट पर ही है। इसीलिए फ्लैक्स फ्यूल को समझने के लिए आप बच्चा BIOFUEL से स्टार्ट करो, फिर अब आओ FLEX-FUEL VEHICLE की तरफ। अब मुझे नहीं लगता इसमें कुछ बोलने की जरूरत है, आप पूरी अच्छी तरीके से जान रहे हैं कि हमें एक फ्लेक्सिबल इंजन चाहिए, ओके, और ये ऐसा इंजन हो जहां पर एथेनॉल की मिक्सिंग को यूज कर सके, और जहां पर ई टेन फ्यूल को 2022 में है ना पेट्रोल के साथ एथेनॉल को और ई ट्वेंटी दो हज़ार पच्चीस तक मिलाकर इसमें यूज में ला सकें। ठीक है, शुगर ईस्ट वाया पेट्रोकेमिकल, ये तो इसी कोई ज़रूरत है नहीं। ब्लेंडिंग टारगेट जो है ठीक है, यहाँ पर 20% हम इंप्रूव कम करना चाह रहे हैं और 10% एथेनॉल की मिक्सिंग, ग्यारह दस नहीं एक्चुअली 11.3 के आसपास है, 11 पॉइंट समथिंग, जिसका स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, बेनिफिट्स क्या हैं FLEX-FUEL VEHICLES के? अगर कभी आपके ऑप्शंस आते हैं या फ्लैक्स फ्यूल के इस तरह के, तो ठीक है ऑयल इंपोर्ट बिल कम कर सकते हैं, अच्छा खासा देश का पैसा बचा सकते हैं, शुगर केन फार्मर्स वगैरह को भी अच्छा खासा इनकम हो सकता है। कभी सुनने में आता होगा सुसाइड हो रहा है, फार्मर सुसाइड हो रहा है, उनका फायदा नहीं हो रहा, हैवी प्रोडक्शन हो गया, तो ultimately they have other option है ना, खाद्यान्नों वगैरह जो है वो बड़े लेवल पे सड़ रहे हैं, अब कोई ज़रूरत नहीं इस तरह की चीज़ों में। कहीं ना कहीं वाटर सेविंग क्रॉप्स वगैरह हैं, उनका भी कल्टीवेशन हम बड़े लेवल पे कर सकते हैं, ठीक है ना, जहाँ पे पानी और दूसरा दूसरा इस तरह की चीज़ों का BIOFUEL इन्वायरमेंटल पोल्यूशन करते हैं, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन्स और नाइट्रोजन ऑक्साइड टाइप के जो पॉल्यूटिंग गैसेस होते हैं उनकी भी जो अमाउंट ऑफ एमिशंस होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं। तो it's entire benefit here in this case. FFV पर कुछ और बात करने की ज़रूरत है नहीं, जितना है उतना ही ठीक है। बाकी दुनिया में अच्छे खासे लेवल में ब्राज़ील होकर भी आया और वहाँ पे भी मैंने देखा जब मैं अपना रिसर्च वगैरह कर रहा था, वहाँ पे बहुत ज़्यादा 40-40% बायोडीजल वगैरह को लोग मिलाते हैं डीजल के अंदर, तो ठीक है उनका जो फ्यूल है उसी हिसाब से उतना रिफाइन है, ठीक है, उतना ज़्यादा रिफाइन है। बेनिफिट ऑफ एफएफवी जो आपने देखा वही दोबारा होगा कि अल्टीमेटली हम लोग की जो डिपेंडेंसी होगी फॉसिल फ्यूल पे कम हो जाएगी, एमिशन ऑफ पॉल्यूटिंग गैसेस कम होंगे, पेट्रोल और टोल में काफ़ी हद तक जो प्राइसेस होगा उसमें रेस्ट्रिक्शंस लगेंगे, बढ़ रहा है जिस हिसाब से। सरप्लस प्रोडक्शन कॉर्न, शुगर और वीट होने पर किसानों को नुकसान होने वाला नहीं है, फार्मर्स रेज देयर इनकम्स, है ना, सेव इंपोर्ट कॉस्ट, काफ़ी पैसा बचा लेंगे, बाहर से पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को नहीं लेना होगा।
चैलेंजेस ठीक है, थोड़ा हाई कॉस्ट होगा फ्लैक्स फ्यूल व्हीकल्स, ठीक है ना। अब इस तरह के इंजन्स आएंगे नए वाले तो definitely in the beginning they will be costly. अब रनिंग कॉस्ट थोड़ा सा हाई होगा क्योंकि लोअर फ्यूल एफिशिएंसी, अब BIOFUEL वगैरह की एफिशिएंसी उतनी अच्छी नहीं होती है। एक्सेप्टेंस बाय द कस्टमर्स, भाई आप उसको एक्सेप्ट करना चाहते नहीं। अब जैसे ईवी को लेकर काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं भी कई बार कंफ्यूज रहता हूँ, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, लेकिन अब इन्वायरमेंट के हिसाब से तो ले लेना लेना चाहिए। एक बार आपकी शुरुआत में थोड़े पैसे लगते हैं और छः सात साल आठ साल कौन आठ साल के बाद देखता है, ठीक है। अभी देखिए हाई क्रॉस आती है, बहुत सारी गाड़ियाँ आती हैं जो आठ आठ साल आपको बैटरी की ही लाइफ देती हैं, ठीक है, वारंटी देती हैं, ठीक है। और एथेनॉल के साथ एक ये भी है, एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है, तो ये, अ, इंजन विंजन में जो लुब्रिकेंट्स होते हैं उसको क्लीन कर देता है, तो कहीं ना कहीं वो, अ, फिर लुब्रिकेशन नहीं रह जाता है, तो इंजन की एफिशिएंसी कम होती है, या कह लो गाड़ी की उम्र कम होती है, ऐसे कुछ कह लो। तो ये जो भी पेट्रोल वट्रोल या जो फ्यूल होते हैं उसकी, उसकी जो लुब्रिकेसी होती है ना, जो लसलसापन होता है, जो इंजन के साथ थोड़ा सा इंजन को रवा करता है, उसको और ज़्यादा धो देता है, क्लीन कर देता है, तो इंजन की एफिशिएंसी कम होती चली जाती है। इंजन क्या है बच्चा, गैस। अब जैसे सीएनजी गाड़ियों की उम्र कम क्यों होती है, वो क्या है, गैस है, है ना, वो तेल है नहीं। जब भी गाड़ियां हैं तो मशीन होती है ना, उनको तो मशीन टूल्स को लुब्रिकेशन चाहिए। वही चीज़ एथेनॉल होता है, लुब्रिकेशन को क्लीन कर देता है, तो गाड़ी वाड़ी की एफिशिएंसी भी कम हो जाती है। तो कहीं ना कहीं वियर टीयर ज़्यादा होगा, रस्टिंग वस्टिंग ज़्यादा होगी, इस तरह की चीज़ें। करंट अफेयर्स में एक न्यूज़ आता है ELECTRIFIED FLEX-FUEL VEHICLES के बारे में। क्या है ELECTRIFIED FUEL FLEX-FUEL VEHICLES? अच्छा है, ऐसा है कुछ करंट अफेयर्स के न्यूज़ में। अब मुझे नहीं लगता आप में से किसी को FLEX-FUEL VEHICLE को समझाने की जरूरत है, क्योंकि पीछे जिस हिसाब से हमने BIOFUEL पढ़ा, फिर FLEX-FUEL पढ़ा और फिर हमने उसका अपडेट करा। जैसे यहां पे देखो टोयोटा की जो किर्लोस्कर मोटर आता है, है ना, किर्लोस्कर मोटर है, recently reveal a prototype world's first Bharat stage 6, है ना, भारत स्टेज 6 का स्टेज 2 ELECTRIFIED FLEX-FUEL VEHICLE जो रिवील किया है। क्या है भाई, देखो यहां पर एक बात बताऊं, आज भारत में, आज भारत में जो पोल्यूशन नॉर्म्स, अब ये इन्वायरमेंट पे चले गया मैं, चला गया मैं, भारत स्टेज 6 का सेकंड जो स्टेज है वो चल रहा है, उसके अंदर सेकंड ELECTRIFIED FLEX-FUEL VEHICLE है जो, लेकिन यहां पर सुनना जरा, बड़े, बहुत बड़े लेवल पे परसेंटेज को मिलाना है। यहां पर है क्या, यहां इंटीग्रेट किया गया इस गाड़ी के अंदर FLEX-FUEL इंजन और इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन को मिलाकर, ठीक है। और इसमें कोशिश ये करनी है कि फ्यूल की एफिशिएंसी को और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश की जाए, और यहाँ पर ये कहा जा रहा है ऐसा किया जाए कि 85% तक एथेनॉल की ब्लेंडिंग पेट्रोल में किया जा सके। यानी कहने का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल तो है ही है, साथ साथ पेट्रोल है, और पेट्रोल के अंदर करीब करीब 85% तक एथेनॉल को मिलाने की बात कर रहा है ये टोयोटा किर्लोस्कर मोटर, उस हिसाब से ये इंजन बना रहा है। यही हो गया बच्चा क्या, FLEX-FUEL VEHICLE। तो ये तो कमाल की चीज हो गई। इस हिसाब से देखा जाए तो वो दूर नहीं है जब 100% एथेनॉल से ही गाड़ियां चलेंगे। नितिन गडकरी साहब के बड़े प्यारे प्यारे सी स्पीच आती हैं, उसमें भी वो काफ़ी हद तक BIOFUEL को लेके प्रमोट करने की बात करते हैं, एथेनॉल द्वारा भी गाड़ियां चलाने की बात करते हैं।
सो ELECTRIFIED FLEX-FUEL VEHICLE के साथ ये है। और यहाँ पर देखो जो गाड़ियाँ बना रहे हैं ये लोग, ये FLEX-FUEL strong hybrid electric vehicles बना रहे हैं इस कंपनी के बारे में, जहाँ पर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के बारे में मतलब ये होता है जहाँ पर अच्छे खासे लेवल पे आप ज़्यादा से ज़्यादा बैटरी का यूज़ करते हैं और जहाँ पर बैटरी वैटरी को चार्ज करना होता है। आपने देखा होगा जो हाइब्रिड गाड़ियाँ आती हैं आजकल जो बड़ी सक्सेस हो रही हैं उसमें डायनामो लगा होता है, ठीक है। आपको मैं एक सिंपल कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, हो सकता कुछ लोगों को ये समझ में आ जाए, आज या पहले ना समझते हो तो आज इजी हो जाए समझना कि ये गाड़ियाँ जो पेट्रोल, जो गाड़ियाँ होती हैं, देखो तीन तरह की गाड़ियाँ होती हैं। एक तो होती है डायरेक्टली पेट्रोल डीजल वाली जो आप लोग देख ही रहे हैं, दूसरा होता है सिर्फ बैटरी वाली, उसको फिर आपको चार्ज करना होता है फिर चलती, और तीसरा होता है बैटरी के साथ, है ना, वो पेट्रोल भी चलती है। अब बैटरी के साथ पेट्रोल में क्या होता है, देखो जब कम स्पीड होती है तो बैटरी से चल रही होती है, बैटरी की एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, और जब ज़्यादा स्पीड में चलती है तो अपने अपने आप वो पेट्रोल पर ले लेती है, ठीक है। और जब वो पेट्रोल पे ले रही होती है उस समय उस टायर के अंदर एक इंस्ट्रूमेंट होता है, वो कहते हैं डायनमो। वो जब चल रहा होता है डायनमो, है ना, जब व्हील के चलने से डायनमो घूम रहा होता है, उससे लगातार जो बैटरी होती है वो चार्ज होती चली जाती है। तो ये अपने आप प्रोसेस हो रहा है, आपको अलग से ले जाके बैटरी को चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ये एक तरह का हाइब्रिड है जिसपे जिस पे होकर बहुत सारी गाड़ियाँ हैं जो आज मार्केट में आती है। जैसे हाई क्रॉस जो भाई मैं नाम ले रहा था इनोवा, वो इसी कंसेप्ट पर बेस्ड है। इसके अलावा ये मारुति की आती है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है ना, एक इन्विक्टो आती है मारुति की, है ना, उसमें भी यही है। और एक और आता है दैट इज़ वेरी पॉपुलर, है ना, बड़ा सक्सेस और उसकी सेल भी बहुत ज़्यादा होती है इस टाइम, स्मार्ट हाइब्रिड और माइल्ड हाइब्रिड करके देता है, पर smart hybrid is much more better, वो भी डायनामो के कंसेप्ट पे बेस्ड होता है, ठीक है। आइए, तो ये कुछ चीज़ें हैं। अब significance of ELECTRIFIED FLEX-FUEL VEHICLES के क्या क्या हैं। पहला, reduce the dependency on conventional fuel, किसी को बोलने की जरूरत नहीं है, जो सामान्य फ्यूल है उस पर आपका निर्भरता कम हो जाएगी। तो यानी कहने का मतलब है काफी हद तक हम लोग आत्मनिर्भर भारत की तरफ चल सकेंगे। दूसरा, एनहांस्ड फ्यूल एफिशिएंसी, अगर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो इन्होंने किर्लोस्कर वालों ने जो किया है तो इस तरह से एफिशिएंसी भी फ्यूल की बढ़ेगी, अच्छी है। तीसरा, एथेनॉल पोटेंशियल को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकेंगे। और चौथा, इन्वायरमेंटल बेनिफिट्स भी है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला है biofuel are good for environment, ठीक है, इन्वायरमेंट का के लिए काफ़ी अच्छा है। Understanding B S six norms की अगर तरफ जाएँ, थोड़ा सा यहाँ इन्वायरमेंट को टच किया गया है। तो बी एस सिक्स एक तरह से बी एस जो है भारत स्टेज जो नाम है वो भारत सरकार का अपना एडॉप्ट किया गया है, और ये कंसेप्ट जो है वो एक्चुअल में यूरो, यूरो से आया है, जो यूरोपियन कंट्रीज से स्टार्ट किया गया और पूरी दुनिया में वैलिड है। और भारत अपना जो लोकल है वो भारत स्टेज के नाम से पॉल्यूशन नॉर्म्स लेकर आता है कि जो गाड़ियां बन रही हैं वो किस पैरामीटर पे बननी चाहिए ताकि इससे किसी तरह का एनवायरमेंटल पॉल्यूशन ना हो। और भारत अपने बी एस स्टेजेस में इंटरनेशनल लेवल के जो यूरो नॉर्म्स की चीजें आई हैं उन चीजों को लेकर आया हुआ है।
ठीक है, अब भारत स्टेज सिक्स के बी एस सिक्स के स्टेज टू के अंदर क्या है, देखिएगा इसमें कई चीजें हैं जो इनकॉर्पोरेट की गई हैं। पहला, इसके अंदर रियल ड्राइविंग एमिशन सिस्टम है। दूसरा, कारपोरेट एवरेज फ्यूल इकोनॉमी है केफ टू, और तीसरा ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक्स है। अब देखिए इसमें आरडी और ओबीडी सिस्टम क्या होता है। देखिए आरडी क्या होता है, अब कारपोरेट एवरेज फ्यूल इकोनॉमी तो ठीक है, फ्यूल की इकोनॉमी के बेस पे कारपोरेट सेक्टर देखा जाएगा। आरडी टेस्टिंग क्या करता है, मैंने अंडरलाइन किया, provides a more realistic estimation of vehicle emissions. इसके बेसिस पर हम गाड़ी का एक्चुअल में रियलिस्टिक एमिशन देखते हैं, कितना वो पोल्यूशन कर रहा है, ठीक है। और under real traffic condition considering factors like speed variation acceleration. Actual में क्या होता है दोस्त, गाड़ी की स्पीड जब अलग-अलग होती है उस केसेस में अलग-अलग स्तर पे पॉल्यूटिंग गैसेस निकलते हैं। आपको मैं एक सिंपल भाषा में समझा दूं, अगर आप धीरे-धीरे गाड़ी को लेके चल रहे हैं, गाड़ी रश में है, भीड़ में है, उस समय वहां कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा ज्यादा होती है, क्योंकि फ्यूल अच्छे तरीके से नहीं जल रहा, आप एक्सेलरेटर तेजी से नहीं ले रहे हैं। वही गाड़ी जब थोड़े तेज से जलने लगती है तो फ्यूल थोड़ा और अच्छे तरीके से जलता है, तो वह वही कार्बन मोनोऑक्साइड की जगह कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है। कितनी इंटरेस्टिंग चीज है ना, अगर फ्यूल अलग-अलग टेम्परेचर पे जल रहा है, अगर अगर एक्सेलरेटर से गाड़ी चल रही है तो अलग-अलग लेवल पे फ्यूल बर्न हो रहा है और अलग-अलग लेवल का पोल्यूशन निकल रहा है, यही कहने का मतलब है। तो यही चीज कह रहे हैं कि यहां पर आरडी टेस्टिंग में अलग-अलग लेवल पर जैसे मोर रियलिस्टिक हो जाता है कि ट्रैफिक में, रियल ट्रैफिक में है तो क्या निकल रहा है, डिफरेंट स्पीड ऑफ फैक्टर्स में एक्सेलरेशन में क्या निकल रहा है, इन चीजों की टेस्टिंग जो होती है वो आरडी टेस्ट के अंदर किया जाता है, रियल ड्राइविंग एमिशंस। ओबीडी में ऑन बोर्ड एमिशंस यहां पे सिर्फ और सिर्फ monitor and report the performance of vehicle subsystem enhancing vehicle maintenance and emission control, ठीक है। तो ओबीडी भी इसी तरह का है। ये कुछ चीजें याद रखना, फिलहाल ये चीजें ज्यादा आपको मिलेंगी तब जब मैं आपको इन्वायरमेंट कराऊंगा। यहां मैं इसको लेके थोड़ा निकलता हूं, इस पे यहां पे बात ज्यादा नहीं करनी है। एथेनॉल बिल्डिंग इनिशिएटिव्स के बारे में फिलहाल हम लोग पीछे बात कर चुके हैं, कितना करने वाले हैं, क्या-क्या चीजें हैं, और यहाँ पर कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह भी हैं, उसके नाम एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ। एथेनॉल ब्लेंडिंग आप सब जानते हैं, फर्मेंटेशन वगैरह को कर कर लाया जाता है, ये BIOFUEL वगैरह आते हैं। एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम भारत में जो शुरू हुआ है, तो इससे काफ़ी हद तक ऑयल इंपोर्ट्स को कम कर सकेंगे। ये चीज़ें भी आप समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं एनर्जी में सेल्फ सफिशिएंसी में यह हम लोग को काफ़ी हद तक मदद करेगा। गवर्नमेंट का टारगेट भी आप जा चुके हैं, ठीक है ना, 20% एथेनॉल बिल्डिंग 2025 तक हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। पहले इसी चीज़ को 2030 था, बाद में इसी को घटाकर 2025 कर दिया गया। इंक्रीजिंग एथेनॉल बिल्डिंग हम लोग और करने वाले हैं, वो देखा जाएगा किस हिसाब से करने वाले हैं, कुछ टारगेट्स भी था। अदर इनिशिएटिव्स में कुछ पॉलिसीज हैं, नेशनल पॉलिसी ऑन BIOFUEL जो एथेनॉल मिक्सिंग को प्रमोट कर रहा है, ई हंड्रेड पायलट प्रोजेक्ट लाया गया है, प्रधानमंत्री जीवन योजना 2019 लाई गई है। ये सारी चीजें कहीं ना कहीं एथेनॉल ब्लेंडिंग को पूरे भारत में प्रमोट करने की कोशिश करती हैं।